Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं दो ऐसी मोटरसाइकिल्स की जो कि हमारे होम ग्रोन मैन्युफैक्चरर्स की तरफ से आती हैं। एक आती है TVS की तरफ से तो दूसरी आती है bajaj की तरफ से, और दोनों ही 160 सीसी की मोटरसाइकिल्स हैं। और आप लोग सबसे ज्यादा इन्हीं में कंफ्यूज रहते हैं क्योंकि ये मोटरसाइकिल्स जो हैं ज्यादातर अच्छी performance ओरिएंटेड मोटरसाइकिल्स हैं इस 160 सीसी सेगमेंट की। तो इन दोनों में से मैं आपको कंपेयर करके बताऊंगा कि कौन सी मोटरसाइकिल आपके लिए लेना ज्यादा फायदेमंद रहेगा, कौन सी मोटरसाइकिल आपके लिए उस पैसे को पूरा वसूल करके देगी। जी हाँ, बिल्कुल सही समझ रहे हैं, मैं बात कर रहा हूं आपसे TVS की अपाचे RTR 160 4V और bajaj की पल्सर NS 160 के बारे में। दोनों ही 160 सीसी की मोटरसाइकिल्स हैं। दोनों को हम कंपेयर करके देखते हैं कि comparision में कौन सी मोटरसाइकिल ज्यादा बेहतर आपके लिए साबित होती है। और मेरा कहना यह है कि दोनों ही मोटरसाइकिल्स में कंपनी ने अच्छी रिसर्च एंड डेवलपमेंट लगाया है। दोनों मोटरसाइकिल्स अच्छी हैं, कोई मोटरसाइकिल बुरी नहीं होती, लेकिन फिर भी जो मोटरसाइकिल में कौन से features आपको चाहिए हैं जो आपको मिलते हैं, कौन सी स्पेसिफिकेशंस ऐसी आपको चाहिए जो आपको मिलती हैं, कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जहां पे रोड कंडीशंस हैं जहां पे आपको मोटरसाइकिल से ट्रैवल करना है, ये सब चीजें आपकी डिपेंड करती हैं। और जो मोटरसाइकिल आपकी रिक्वायरमेंट्स को पूरी तरीके से मीट कर जाए वो मोटरसाइकिल आपके लिए बिल्कुल 100% परफेक्ट होती है। डिजाइन की अगर हम बात कर लें तो फ्रंट प्रोफाइल से देखते हैं दोनों ही मोटरसाइकिल्स को, तो NS 160 में आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलता है और उसके साथ हेलोजन पायलट लैंप्स मिल जाते हैं। वहीं RTR 160 4V में आपको ऑल एलईडी हेडलैम्प क्लस्टर मिलता है जो कि एडवांस टेक्नोलॉजीज में आता है और एक अच्छा फीचर हम कह सकते हैं जो कि यंगस्टर्स को ज्यादा अट्रैक्ट करेगा। और एलईडी हेडलैम्प व्हाइट कलर का होता है और हेलोजन हेडलैम्प येलो कलर का होता है। NS 160 में स्प्लिट सीट सेटअप मिलता है, यानी कि दो सीट्स मिलती हैं, राइडर की सीट अलग है और पिलियन की सीट उससे थोड़ी सी ऊंची है। वहीं RTR 160 में आपको सिंगल पीस सेटअप मिलता है सीट का, तो अगर आप लेडीज को बिठा के ट्रैवल करना चाहते हैं या फैमिली के साथ कुछ ओकेजनल ट्रैवल्स करना चाहते हैं बाइक पर तो वो भी आप इजिली कर सकते हैं। पर NS 160 में वो थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि पीछे वाली सीट ज्यादा ऊंची है और पीछे वाली सीट राइडर से अलग भी है। features की अगर हम बात कर लें तो RTR 160 में जो सबसे अच्छा फीचर मुझे ये लगा कि इसमें राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं जो कि यंगस्टर्स के लिए ज्यादा अट्रैक्टिव हैं, ज्यादा अच्छे हैं, यंगस्टर्स को इसे चलाने में बहुत मजा आएगा। वहीं NS 160 में कुछ खास features नहीं मिलते हैं। NS 160 में पार्ट डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जिसमें छोटी सी एक स्क्रीन है जो आपको डिस्प्ले करेगी, सर्विस रिमाइंडर बताएगी, ऑयल चेंज इंटरवल बताएगी, साथ ही स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, फ्यूल गेज और ट्रिप मीटर्स भी आपको बता देगी और साइड स्टैंड लगा है तो वो भी आपको वो स्क्रीन बताएगी। और साथ ही नीडल के साथ आपको इसमें टैकोमीटर मिल जाता है जो कि टैकोमीटर से आपको अच्छा फील आएगा। वहीं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर हम बात करें RTR 160 के, तो RTR 160 में ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने को मिल जाता है जिसमें बेसिक features तो मिलते ही हैं, स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, फ्यूल गेज जैसे, और उसके बाद आपको ट्रिप मीटर भी मिल जाता है, इसमें राइडिंग मोड्स भी मिल जाते हैं और साथ ही अभी स्मार्ट कनेक्ट भी इसमें आ गया है जो आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इसमें मिल जाएगी।
और दूसरी चीज ये कि इसमें लैप टाइमर भी आपको मिल जाता है। गियर पोजीशन इंडिकेटर इसमें नहीं मिलता है, जो कि दोनों ही मोटरसाइकिल्स में लैक करता है। इंजन की बात कर लें तो दोनों ही मोटरसाइकिल्स में 160 सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। RTR 160 4V का जो इंजन है वो मैक्स पावर 17.6 पीएस की प्रोड्यूस करता है। वहीं NS 160 का जो इंजन है वो मैक्स पावर 17.2 पीएस की प्रोड्यूस करता है। टॉर्क की बात करें तो दोनों ही मोटरसाइकिल के इंजन आसपास का टॉर्क प्रोड्यूस करते हैं। RTR 160 करती है 14.7 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रोड्यूस और NS 160 जो है वो 14.6 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रोड्यूस करती है। दोनों मोटरसाइकिल्स में आपको ऑयल कूलिंग सिस्टम मिल जाता है जो कि एफिशिएंटली वर्क करेगा अगर आप सिटी में चला रहे हैं मोटरसाइकिल को, और अगर हाईवे पर भी चला रहे हैं तो 160 सीसी के हिसाब से ऑयल कूलिंग कंपनी ने इसमें अच्छी चीज दी है। हालांकि ऑयल कूलिंग से ज्यादा इफेक्टिव लिक्विड कूलिंग होती है, पर मुझे नहीं लगता कि एक 160 सीसी मोटरसाइकिल के लिए, एक कम्यूटर मोटरसाइकिल के लिए ऑयल कूलिंग से ऊपर कोई चीज की जरूरत इसमें पड़ेगी। अब इंजन performance की अगर हम बात करें तो जो पिकअप के मामले में हम बात करेंगे तो RTR 160 का जो पिकअप है वो थोड़ा सा ज्यादा बेहतर है NS 160 के comparision में। लेकिन जैसे ही आप मोटरसाइकिल को एक्सेलरेट करेंगे तो आपको एक चीज फील होगी कि RTR 160 जो है वो थोड़ा सा फास्ट एक्सेलरेट करती है और NS 160 जो है वो लोअर आरपीएम्स पे जो है वो थोड़ी लेजी फील होगी, आपको थोड़ी स्लो फील होगी। लेकिन जैसे ही वो पांच सात हजार आरपीएम के ऊपर जाएगी उसके बाद जो है वो टॉप एंड performance बहुत अच्छा डिलीवर करती है NS 160। तो अगर आपको टॉप स्पीड्स अचीव करने में मजा आता है तो NS 160 जो है वो आपके लिए थोड़ी सी ज्यादा बेहतर रहेगी। वहीं आपको अच्छा पिकअप और इनिशियल पंच सिटी में एंजॉय करना है तो RTR 164 भी आपको ज्यादा मजा देगी। टायर्स की बात करें तो फ्रंट टायर दोनों ही मोटरसाइकिल्स में 90 बाई 90 का मिल जाता है और NS 160 का जो रेयर टायर है वो काफी नैरो है, जो कि दिखने में उतना अच्छा नहीं लगता और ना ही कॉर्नरिंग पर उतनी ज्यादा आपको स्टेबिलिटी देगा, वो है 120 बाई 80 का टायर। वहीं RTR 164 में जो कंपनी ने टायर दिया है वो 130 बाई 70 का मिलता है। हैंडलिंग की अगर हम बात करें तो RTR 160 जो है वो थोड़ी सी आपको लाइट वेट फील होगी और वो NS 160 से वेट में भी लाइट है। लाइट वेट है 145 केजी का इसका कर्व वेट है RTR 160 का, और ये आपको सिटी में चलाने में जो है काफी इजी टू मैनेज रहेगी, इजी टू फ्लिक रहेगी, फ्लिकेबल है, मैनूवरेबल है, तो आप इसे आसानी से चला सकते हैं। आपको लाइट वेट फील होगी, ज्यादा एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा। वहीं NS 160 जो है उसकी स्ट्रेट लाइन स्टेबिलिटी काफी अच्छी है। अगर आप हाईवे पर उसे तेज स्पीड पर चला रहे हैं तो NS 160 जो है वो रोड से चिपक के बिल्कुल प्लांटेड चलती है, तो आपको स्टेबिलिटी में कोई कमी महसूस नहीं होगी। बट हाँ, सिटी में जो है आपको वो थोड़ी सी हैवी वेट फील होगी। 151 केजी का NS 160 का कर्व वेट है। ब्रेकिंग की अगर हम बात करें तो दोनों ही मोटरसाइकिल्स की ब्रेकिंग में मुझे एज सच कंप्लेंट नहीं लगी। दोनों मोटरसाइकिल्स की जो ब्रेकिंग है वो बिल्कुल टक्कर की ब्रेकिंग है और काफी अच्छी ब्रेकिंग दोनों ही मोटरसाइकिल्स में उनके इंजन performance के हिसाब से कंपनी ने दी है। RTR 164 में जो एक चीज लैक करती है वो बहुत से लोगों के लिए यह है कि किक नहीं है इसमें कंपनी ने दिया है, तो किक इसमें देना चाहिए था, ऐसा मुझे भी ऐसा लगता है, क्योंकि बहुत से लोग जो हैं वो किक की रिक्वायरमेंट महसूस करते हैं RTR 164 में। वहीं NS 160 में तो जो है bajaj ने अभी तक किक दे के रखा हुआ है, जो कि अगर बैटरी लो हो जाती है तो आप वहां पर मोटरसाइकिल को किक से स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपका ये सवाल होगा कि कौन सी मोटरसाइकिल जो है सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है, जितने पैसे हम दे रहे हैं उसके लिए हमें चीज मिल रही है। तो मेरा कहना यह है कि थोड़ा सा मैं जो है इस तरफ जा रहा हूं RTR 164 की तरफ, वो इसलिए क्योंकि RTR 164 में कंपनी ने एडवांस टेक्नोलॉजीज यूज करी है। इंजन performance दोनों का लगभग आसपास का है, लेकिन इसमें आपको राइडिंग मोड्स मिल जाएंगे जो आपको चलाने में मजा आएगा। अगर आप अगर आप उतने पैसे खर्च कर ही रहे हैं तो आपको राइडिंग मोड्स भी मिल जाएंगे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, और साथ ही आपको जो है ऑल एलईडी हेडलैम्प क्लस्टर मिल जाएगा। और जो डिजाइन लैंग्वेज है R T R one sixty four V की, वो भी मुझे एन एस वन सिक्सटी से थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर महसूस होती है। तो मेरे क-, ये मेरी पर्सनल ऑनेस्ट ओपिनियन है और बाकी चीज़ें जो है मैं आपको पहले बता चुका हूँ कौन सी मोटरसाइकिल में क्या अच्छा है, सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आप खराब रोड्स पर मोटरसाइकिल को राइड करना चाहते हैं तो R T R one sixty four V जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर आपके लिए रहेगी, क्योंकि उसमें वन एटी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है और वो रोड से काफी ऊंची चलती है। अगर हम कंफर्ट की बात करें कि कौन सी मोटरसाइकिल पर आप ज्यादा देर बैठ के आराम से इसको चला सकते हैं, तो आर टी आर वन सिक्सटी जो है वो थोड़ी सी ज्यादा कंफर्टेबल है, क्योंकि इसके जो सस्पेंशन हैं वो काफी सॉफ्ट हैं और सॉफ्ट सस्पेंशन की वजह से आप सिटी में खराब रोड्स पर भी आसानी से इससे ट्रैवल कर सकते हैं। दूसरी चीज ये कि R T R one sixty four V की जो सीट है वो सिंगल सीट मिलती है और सीट का जो कुशन है वो भी काफी स्पॉन्जी है, जिस वजह से आपको बैठने में आरामदायक फील होगा। वहीं एन एस वन सिक्सटी की जो सीट है वो थोड़ी सी हार्डर साइड पर है और सीट की जगह सस्पेंशन भी अगर हम बात करें तो थोड़े से स्टिफर साइड पर है, वो उसकी हैंडलिंग को और हाई स्पीड स्टेबिलिटी को नजर में रखने के लिए कंपनी ने जो है उसमें स्टिफर सस्पेंशन दिए हैं। इसीलिए एन एस वन सिक्सटी जो है वो हाई स्पीड्स पर थोड़ी सी ज्यादा आर टी आर वन सिक्सटी के comparision में ज्यादा स्टेबल चलती है, क्योंकि उसमें कंपनी ने थोड़े से टाइट सस्पेंशन दिए हैं और सीट जो है वो थोड़ी सी कंपनी और बेहतर कर सकती थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। So guys, thanks for watching, stay tuned till then, wait for my next upcoming interesting videos.